किम अज हम बात करेंगे के और कोण्टेंट के बारे में को है कोन्टेंट कैसे बनाया जाता है तो अब एक हच्छे चापिक पर आता हूं तो ये जो वीडियो में आपको बना रहा हूं जिसमें मैं कॉन्टंट के बारे में बात कर रहा हूँ, यह भी एक content ही है, जो आप लोगों को पास एक platform YouTube के माद्रम से पहुँच रही है, या फिर Facebook के माद्रम से, आप इसे देख रहे हैं, आप एक action ले सकते हैं, जैसे कि आप मुझे subscribe कर सकते हैं इसके बदले, और मैंने जो आप से एक action करवाया है, यह मेरी marketing है, तो मैं क्या कर रहा हूँ, मैं content marketing कर रहा हूँ, content क्या होता है, आप जो वीडियो देते हैं YouTube पे, वो भी एक content ही है, आप websites पे blog पढ़ते हैं, वो भी content है, आप podcast सुनते हैं, वो भी content है, तो यह सब contents होते हैं, जो भी आप social media पे, ऐसे knowledgeable content देखते हैं, जिसके माद्यम से आप कोई action लेते हैं, या फिर कोई product खरेते हैं content के दोरा, तो वो content provide कर रहा है, वो वेंडर, वो content marketing कर रहा है, तो मुझे लगता है, अब आपको content का overview पता चल गया हुआ कि content क्या है, content कैसे बनाया जाता है, और content की जरूरत क्यों होती है, देखो, अगर आप digital marketing करते हैं, या फिर इस field से संबंदित आप कोई कारिय करते हैं, या आपके पास कोई product और service है, जिसे आप sell करना चाहते हैं, तो without content आप उसे बिलकुल sell नहीं कर सकते हैं, ठीक है, आप Facebook पे ads बनाना चाहते हैं, तो आपको graphics बनानी होगी, जिसमें आपको product के बारे में कुछ जानकालिया देनी होगी, आपको ads बनाना होगा, वीडियो ads जिसमें आपको product के बारे में जानकालिया देनी होगी, आपको text बनाना होगा, तो यह सब कैसे होता है यह सब content के ही दोरा होता है तो content तो हमेशा लगएगा ठीक है और हम जो marketing करते हैं content से हम कोई sales लेना चाहते हैं तो यह just content marketing है ठीक है content कितने प्रकार के होते हैं आपके videos content है आपके text वो sorry article सब कॉंटेंट कैसे बनाय जा सकता है आप के पास मोबाइल फोन होना चाहिए जैसा कि मैं ये बना रहा हूं इसे आप अच्छा कॉंटेंट बनाना जा ताकि आप उसे अगर आप प्रोडेक्ट और सर्विस बेच रहे हैं तो बढ़िया रिस्पॉंस आए अभी आप ग्रीन स्क्रीन के पास चाहिए वहाँ पर वीडियो रिकाट करिए उसे क्रोमा की से इनेबल करिए प्रोडेक्ट और सर्विस के बारे में बात करिए अच्छे इडिटिंग करिए यह कॉंटेंट हो गया और कुछ कॉंटेंट आपको फ्री में भी अप्लोड करना चाहिए अगर आप लंबे समय तक मार्केट में रहना चाहते हैं जैसे कि मैं कर रहा हूं आप मेरी चैनल की होमपेज पर जाए वहां देखिए कि मैंने काफी सारा इस्टिट्यूट आप टेक्नॉलजी वहां पर देखिए मैंने काफी सारा कॉंटेंट क्रिएट किया है मैं अपने कॉंटेंट से क्या चाहता हूं आपसे क्या एक्षन लेना चाहता हूं आप मुझे सब्सक्राइब करेंगे यही मेरी मार्केटिंग है अगर मैं कोई प्रो कॉंटेंट क्या है कॉंटेंट मार्केटिंग क्या है और आप कॉंटेंट कैसे बना सकते हैं मैं अब आगे प्राक्टिकल वीडियो बनाऊंगा जिसमें मैं दस मिट बीस मिट के अंदर यह सारी चीज़े कवर करूँगा कि आप कॉंटेंट कैसे बना सकते हैं मैं झाल